नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज की तमाम बड़ी खबरें आप लोगों के लिए लेकर आए हैं इस वीडियो में, जहां बात करेंगे पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी के सवाल पर संबित पात्रा को धूल चटाने वाले गौरव वल्लभ को लेकर बड़ी खबर, और वहीं कर्नाटक उपचुनाव में कांग्रेस ने जारी की अपने उम्मीदवारों की लिस्ट। एक देश एक चुनाव पर चुनाव आयोग का बड़ा बयान निकल के आया सामने। और वहीं आपको बताएंगे अब शिवसेना ने संसद में विपक्ष में बैठने की तैयारी कर दी है शुरू। इसी प्रकार की तमाम बड़ी खबरें आप लोग जानिए इस वीडियो में। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि सभी खबरें आपको पसंद आएंगी। तो चलिए बिग ब्रेकिंग अपडेट्स आपको देते हैं। पाँच ट्रिलियन में कितने जीरो वाले गौरव वल्लभ को कांग्रेस ने बनाया उम्मीदवार। यहाँ दोस्तों वही गौरव वल्लभ जिन्होंने संबित पात्रा जो BJP के प्रवक्ता हैं उनकी बोलते ही आप कहकर बंद कर दी, आप इतना ही बता दो पाँच ट्रिलियन में कितने जीरो होंगे। और कांग्रेस ने अपने राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव वल्लभ को Jharkhand विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री रघुवर दास के खिलाफ उम्मीदवार बनाया। आपको बता दें वल्लभ का नाम प्रमुख है, जिन्हें जमशेदपुर पूर्व से उम्मीदवार बनाया गया है। इस विधानसभा सीट से मुख्यमंत्री रघुवर दास वर्तमान में विधायक भी हैं। और दोस्तों आपको बताते चलें, मुख्यमंत्री के खिलाफ उम्मीदवार बनाए जाने के बारे में पूछे जाने पर वल्लभ ने कहा, मैं इस चुनौती को स्वीकार करता हूं। इस क्षेत्र और Jharkhand के लोगों के साथ पिछले पाँच वर्षों में सिर्फ धोखा किया है BJP ने। जनता रघुवर दास और भाजपा को सबक सिखाने के लिए तैयार है। Jharkhand में congress इक्यासी सदस्यीय विधानसभा के चुनाव में झामुमो और राजद के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है। वह इकतीस सीटों पर चुनाव लड़ेगी। उधर congress ने कहा है कि इस बार उसकी तैयारी पूरी है और BJP को सबक सिखाने के लिए जनता भी तैयार है Jharkhand में। चलिए अगली बड़ी खबर की ओर चलते हैं। संसद में भी अलग हुए शिवसेना और BJP, अब विपक्षी खेमे में बैठेंगे। Maharashtra में हुए सियासी उठापटक का असर अब दिल्ली में देखने को भी मिलेगा। अभी तक एनडीए की सहयोगी के तौर पर रही शिवसेना गठबंधन टूटने के बाद विपक्षी खेमे में आ गई है। विपक्षी खेमे में आने के बाद उसका अब संसद में भी स्थान बदल गया है। कल तक सत्ता पक्ष के खेमे की सीटों पर बैठने वाले शिवसेना के सांसद अब विपक्ष के खेमों वाली सीटों पर बैठे नजर आएंगे। राज्यसभा में बैठक की भी व्यवस्था बदल गई है। आपको बता दें शिवसेना संजय राउत और अनिल देसाई की बैठने की व्यवस्था अब बदल जाएगी। एक सौ अट्ठानवे नंबर की सीट पर उच्च सदन में संजय राउत बैठेंगे। यानी मतलब साफ है, शिवसेना अब विपक्ष में बैठेगी। संसद में शिवसेना के सांसद ने राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू से अपील किए थे कि हम सरकार से अलग बैठना चाहते हैं। आपको बताते चलें, राज्यसभा में शिवसेना के चार सांसद हैं, वहीं लोकसभा में इसके सांसदों की संख्या अठारह है। नई व्यवस्था के तहत अब ये विपक्षी खेमे में बैठे नजर आएंगे। आपको बता दें दोस्तों, Maharashtra में विधानसभा चुनाव में फिफ्टी फिफ्टी फॉर्मूले पर जब सहमति नहीं बनी भाजपा और शिवसेना में मुख्यमंत्री पद को लेकर, तभी से ये मामला उलझ गया था और अब ये अलगाव भी दिखने लगा है। अगली खबर की ओर चलते हैं।
आर्थिक मंदी, बेरोजगारी, कृषि संकट आदि पर मोदी सरकार को घेरने के लिए कांग्रेस ने की घेराबंदी शुरू। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार के खिलाफ कांग्रेस करेगी भारत बचाओ रैली, सोनिया राहुल करेंगे संबोधित। पूरा मामला आपको बता दें, बेरोजगारी, कृषि संकट, आर्थिक मंदी आदि मुद्दों पर केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ कांग्रेस ने दिल्ली के रामलीला मैदान में 30 नवंबर को भारत बचाओ रैली करने का ऐलान किया है। इस रैली को लेकर शनिवार को दिल्ली में कांग्रेस नेताओं की उच्च स्तरीय बैठक हुई, जिसमें पार्टी के महासचिव, प्रदेश अध्यक्ष से लेकर राजस्थान, छत्तीसगढ़, पुडुचेरी के मुख्यमंत्री शामिल हुए। और पार्टी के मीडिया प्रभारी रणदीप सुरजेवाला ने बीजेपी पर हमला करते हुए कहा कि बीजेपी ने भारत को बर्बाद कर दिया है, अर्थव्यवस्था को मंदी और तालाबंदी की कगार पर लाकर खड़ा कर दिया। बीजेपी सरकार ने देश की आर्थिक सबलता पर हमला किया है। वहीं सुरजेवाला यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा कि भारत के व्यवसायी, किसान, नौजवान, किसान को बर्बादी से बचाने की जागरूकता है। उन्होंने कहा कि रैली के बाद भी भारत बचाओ अभियान जारी रहेगा। आपकी क्या राय है दोस्तों इस मामले पर, आर्थिक मंदी, बेरोजगारी पर क्या ये कांग्रेस सही कर रही है? आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगली खबर की ओर चलते हैं। टिकट कटने से बागी हुए बीजेपी विधायक। जी हां दोस्तों, पूरा मामला आपको बता दें Jharkhand से आ रहा है, जहां पर सिंदरी से विधायक फूलचंद मंडल ने बीजेपी से दिया इस्तीफा और दिखाई अपनी बगावत। और वहीं अब उन्होंने Jharkhand मुक्ति मोर्चा का दामन थाम लिया है और शामिल हो गए हैं, जहां पर शिबू सोरेन जो सुप्रीमो हैं जेएमएम पार्टी के, यानी Jharkhand मुक्ति मोर्चा के, उनके आवास पर उन्होंने फूलचंद मंडल को पार्टी की सदस्यता दिलाई। अब वो अपनी पुरानी सीट यानी सिंदरी से ही उम्मीदवार बन जाएंगे जेएमएम के। और इस बार बीजेपी ने वहां सिंदरी सीट से इंद्रजीत मेहता को मैदान में उतारा है। इससे पहले आपको बता दें, धनबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे उन्होंने सिंदरी से टिकट नहीं मिलने पर नाराजगी जताई और इसके लिए सीएम रघुवर दास को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा वो चुनाव लड़ेंगे लेकिन किसी पार्टी से या निर्दलीय, इसका जल्द ऐलान करेंगे। तो देख सकते हैं एक और बीजेपी विधायक की बगावत और छोड़ दी है बीजेपी। अगली खबर की ओर चलते हैं, लेटेस्ट अपडेट आपको बताते हैं दोस्तों। कर्नाटक विधानसभा उपचुनाव, कांग्रेस ने जारी की छह उम्मीदवारों की लिस्ट। वहीं कांग्रेस ने मुख्यमंत्री येदियुरप्पा पर आदर्श आचार संहिता के कथित उल्लंघन का आरोप लगाया। कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष दिनेश गुंडू राव ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी को पत्र लिखकर मुख्यमंत्री के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। आपको बताते चले मामला क्या है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने 13 नवंबर को अपने एक फैसले में कांग्रेस और जेडीएस के 17 विधायकों को अयोग्य करार दिया था, जिसके बाद 17 में से 16 बागी विधायक बीजेपी में शामिल हो गए। कोर्ट के आदेश में 5 दिसंबर को होने जा रहे विधानसभा उपचुनाव में विधायकों को चुनाव लड़ने की अनुमति दे दी गई। हालांकि कांग्रेस ने मुख्यमंत्री येदियुरप्पा द्वारा इन्हें कथित रूप से कर्नाटक का भावी मंत्री कहने पर कड़ी आपत्ति जताई। आपको बताते चलें दोस्तों, कि 5 दिसंबर को राज्य की 15 विधानसभा सीटों में उपचुनाव होगा और वहीं इन मंत्रियों के चुनाव लड़ने पर सीएम ने इन्हें भावी मंत्री कह दिया था, जिसकी शिकायत कांग्रेस ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी को पत्र लिखकर दर्ज कराई है मुख्यमंत्री येदियुरप्पा के खिलाफ। अगली बड़ी खबर को चलते हैं दोस्तों। अगली खबर राजस्थान से आ रही है, जहाँ हुए निकाय चुनाव में इकहत्तर दशमलव तिरपन फ़ीसदी मतदान, नतीजे 19 नवंबर को। आपको बताते चलें दोस्तों, राजस्थान के उनचास नगर निकायों में शनिवार को शहर की सरकार चुनने के लिए वोट डाले गए। शांतिपूर्वक संपन्न हुए मतदान के लिए लोगों में भारी उत्साह देखने को मिला। राज्य निर्वाचन आयोग से मिली जानकारी के मुताबिक प्रदेश की उनचास निकायों के लिए कुल इकहत्तर दशमलव तिरपन फ़ीसदी लोगों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। राज्य निर्वाचन आयोग से मिली जानकारी के अनुसार अजमेर ज़िले के नसीराबाद में सर्वाधिक इक्यानवे दशमलव सत्तावन और उदयपुर में सबसे कम सत्तावन दशमलव चौरासी फ़ीसदी लोगों ने अपने मताधिकार का उपयोग किया। आपको बताते चलें, इन चुनावों के नतीजे राजस्थान की राजनीति के हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं। और वहीं पिछले महीने दो विधानसभा सीटों के लिए हुए उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी को खासी शिकस्त खानी पड़ी थी। आपको बता दें, मंडावा विधानसभा सीट से भाजपा का उम्मीदवार तीस हज़ार से अधिक वोटों से चुनाव हार गया था। वहीं दूसरी सीट खिनवसार से भाजपा की सहयोगी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के उम्मीदवार ने जीत हासिल की थी। बता दें कि चुनाव से ठीक पहले सरकार के एक फैसले पर घमासान मच गया था। उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने अपनी ही सरकार की ओर से किए गए बगैर चुनाव लड़े मेयर और चेयरमैन बनने संबंधी प्रावधान का विरोध किया था। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको बता दें, ये नतीजे काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे राजनीति के लिए राजस्थान में, जहाँ पर एक बार फिर से बीजेपी को तगड़ा झटका लग सकता है। अगली खबर को चलते हैं। एक देश एक चुनाव के लिए सभी पार्टियों की सहमति है ज़रूरी, ये तुरंत नहीं हो सकता। सुनील अरोड़ा, चुनाव आयोग की तरफ़ से बड़ा बयान दोस्तों। एक देश एक चुनाव को लेकर चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने शनिवार को बयान दिया। उन्होंने कहा कि देश में एक साथ लोकसभा और विधानसभा के चुनाव या एक देश एक चुनाव बहुत जल्द संभव नहीं होने वाला। उन्होंने कहा कि ये तब तक नहीं हो सकता जब तक सभी राजनीतिक दल एक साथ बैठकर आपसी सहमति नहीं बनाते। निरमा विश्वविद्यालय के एक कार्यक्रम में सुनील अरोड़ा ने कहा कि देश में उन्नीस सौ सड़सठ तक लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ होते थे और उन्नीस सौ सड़सठ के बाद व्यवस्था में असंतुलन आ गया। उन्होंने कहा, हाँ, हमें भी यह व्यवस्था सही लगेगी। मैं महज इतना कह रहा हूँ कि हम लोग सैद्धांतिक रूप से इस पर सहमत हैं। वहीं वो आगे कहते हैं कि यह तब तक नहीं हो सकता जब तक कि सभी राजनीतिक दल इस पर सर्वसहमति से फैसले नहीं ले लेते और कानून में जरूरी संशोधन नहीं लाया जाता है।
आपको बताते चलें, प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में 19 जून को एक सर्वदलीय बैठक बुलाई गई थी। पीएम ने सभी दलों के प्रमुखों को आमंत्रित किया था, लेकिन कई दलों ने इसका बहिष्कार किया। और वहीं बैठक में आपको बता दें क्या हुआ। बैठक के बाद सरकार की ओर से बताया गया कि ज़्यादातर पार्टियों ने एक राष्ट्र एक चुनाव का समर्थन किया, जिसके बाद इस मुद्दे पर सभी पक्षों के साथ विचार करने के लिए एक समिति गठित की जाएगी। ये देख सकते हैं दोस्तों, बड़ा बयान आया है चुनाव आयोग की तरफ से, कहा है कि एक देश एक चुनाव पर सभी पार्टियों की सहमति जरूरी है। अगली खबर की ओर चलते हैं। जीडीपी को लेकर एक बड़ी खबर निकल के आ रही है। दूसरी तिमाही में जीडीपी वृद्धि दर घटकर चार दशमलव नौ फीसदी रहने का अनुमान। आपको पूरी खबर बता दें दोस्तों, आर्थिक शोध संस्था ने अनुमान लगाया है कि दूसरी तिमाही में देश की सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दर घटकर चार दशमलव नौ फीसदी रहेगी, यानी जीडीपी चार दशमलव नौ फीसदी रहेगी। ऐसा सभी क्षेत्रों में सुस्ती का रुख जारी रहने के कारण होगा। मौजूदा वित्तीय वर्ष में देश की आर्थिक वृद्धि दर घटकर पाँच फीसदी पर पहुंच गई है। यह बीते छह वर्ष का सबसे निचला स्तर है। तो दोस्तों, ये बड़ी खबर निकल के आ रही थी जीडीपी को लेकर। आपकी क्या राय है इस खबर पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आपको अगर खबरें पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से।